नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में बदला आयुष्मान भारत योजना का नाम। झारखंड में आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना का नाम बदल गया है। झारखंड में अब इस योजना का नाम आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना हो गया है। केंद्र की सहमति मिलने के बाद यह नाम बदला गया है। झारखंड राज्य आरोग्य सोसाइटी के मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी डॉक्टर भुवनेश्वर प्रताप सिंह ने इसकी पुष्टि की है। बता दें, झारखंड में योजना का नाम बदलने को लेकर राज्य सरकार ने तर्क दिया था कि इस योजना में अधिक राशि राज्य द्वारा वहन किया जाता है। इस पर केंद्र ने कहा कि आयुष्मान भारत का नाम नहीं बदलकर इसके आगे मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना किया जा सकता है। सरकार गिराने की साजिश पर बाबूलाल मरांडी बोले, एसआईटी गठित हो। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने झारखंड सरकार गिराने की साजिश से जुड़े प्रकरण पर स्थिति स्पष्ट करने के लिए राज्य सरकार से जांच कराने की मांग की है। रविवार को भाजपा प्रदेश मुख्यालय में मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा कि हाई कोर्ट के सिटिंग जज की अध्यक्षता में एसआईटी गठित कर पूरे मामले की जांच की जाए। अभिभावक संघ के तीसरे चरण का आंदोलन आज से। निजी स्कूलों में फीस वृद्धि के खिलाफ झारखंड अभिभावक संघ ने अपने आंदोलन के तीसरे चरण की घोषणा कर दी है। इस बार कार्यक्रम का नाम हमारे भी सुनो हेमंत सरकार, निजी स्कूल दे रहे हैं दुख अपार रखा गया है। आंदोलन को लेकर संघ के अध्यक्ष अजय राय की अध्यक्षता में रविवार को पदाधिकारियों व अभिभावकों की ऑनलाइन बैठक हुई। बैठक में तय हुआ कि 26 से 29 जुलाई तक आंदोलन चलाया जाएगा। सोमवार को हस्ताक्षर अभियान भी चलाया जाएगा। अस्सी लीडर स्कूलों के प्रधानाध्यापकों का हुआ चयन। राज्य के 80 लीडर स्कूलों के प्रधानाध्यापकों का चयन कर लिया गया है। उन प्रधानाध्यापकों को लीडरशिप डेवलपमेंट के लिए सोमवार को उनका ऑनलाइन प्रशिक्षण होगा। आईआईएम रांची के विशेषज्ञ उन्हें प्रशिक्षित करेंगे। इसके लिए सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों और सभी लीडर स्कूलों के प्रधानाध्यापकों को इसका निर्देश दे दिया गया है। बता दें, ऑनलाइन वर्कशॉप में स्कूलों का कैसे संचालन किया जाना है इसके बारे में बताया जाएगा। लीडर स्कूलों का संचालन 2022 के शैक्षणिक सत्र से किया जाना है। हमारे खिलाड़ी अधिकाधिक पदक हासिल करेंगे, राज्यपाल। राज्यपाल रमेश बैस ने मीराबाई चानू को टोक्यो ओलंपिक में वेट लिफ्टिंग में सिल्वर जीतकर भारत का मान बढ़ाने के लिए अनेक बधाई व शुभकामनाएं दी है। उन्होंने कहा कि टोक्यो ओलंपिक में मीराबाई चानू ने देश को पदक दिलाने की शुरुआत कर दी है। पदक मिलने के आगाज से देश में सभी तरफ खुशी का माहौल है। संपूर्ण देशवासी गौरवान्वित हैं। उन्होंने कहा कि संपूर्ण देशवासी को अपेक्षा है कि हमारे खिलाड़ी अधिकाधिक पदक हासिल करेंगे।
पंद्रह अगस्त तक पारा शिक्षकों की समस्याओं का होगा निदान। एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा का एक प्रतिनिधिमंडल मोहम्मद तारिर अहमद एवं अब्दुल सलीम के नेतृत्व में रविवार को सूबे के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम से मिला। पारा शिक्षकों का प्रतिनिधिमंडल ने अपनी विभिन्न समस्याओं से उन्हें अवगत कराया। पारा शिक्षकों के चिर लंबित मांग अस्थायीकरण एवं वेतनमान पर चर्चा की। बता दें, ग्रामीण विकास मंत्री ने समस्याओं से अवगत होकर कहा कि सरकार पारा शिक्षकों के प्रति गंभीर है। कांग्रेस पार्टी की बैठक में भी पारा शिक्षकों की समस्याओं के निदान का निर्णय लिया जा चुका है। मुख्यमंत्री से अवगत कराया गया है। पंद्रह अगस्त से पहले पारा शिक्षकों का काम होने की उम्मीद है। सरकार गिराने के लिए तीन विधायकों से हुई थी एक करोड़ की डील। झारखंड में सरकार गिराने की साजिश में गिरफ्तार आरोपियों ने कई खुलासे किए हैं। पुलिस पूछताछ में आरोपियों ने बताया है कि साजिश में झारखंड के तीन विधायक, दो पत्रकार व बिचौलिया शामिल थे। दिल्ली में तीनों विधायकों से लेन देन की डील भी हुई थी। बता दें, एक करोड़ एडवांस का वादा भी किया गया था, नहीं देने पर विधायक रांची लौट गए थे। डील में महाराष्ट्र के दो नेता चंद्रशेखर राव बावनकुले और चरण सिंह शामिल थे। गिरफ्तार अभिषेक, अमित व निवारण ने दोनों को महाराष्ट्र का भाजपा विधायक बताया था, लेकिन वहां के विधायकों की सूची में इनका नाम नहीं है। झारखंड में वैक्सीन की कमी नहीं। झारखंड में वैक्सीन की कमी नहीं है। झारखंड में अब सुचारू रूप से टीकाकरण चलेगा। बता दें, झारखंड के पास वैक्सीन का पाँच लाख छत्तीस हज़ार एक सौ सत्तर डोज उपलब्ध है। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार झारखंड के पास कोविशील्ड का पाँच लाख बारह हज़ार दो सौ चालीस डोज और कोवैक्सीन का तेईस हज़ार नौ सौ तीस उपलब्ध हैं। अभिभावक संघ का हस्ताक्षर अभियान शुरू। निजी स्कूलों के मनमानी के खिलाफ झारखंड अभिभावक संघ ने आंदोलन की घोषणा की है। संघ के अध्यक्ष अजय राय ने रविवार को यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि निजी स्कूल मनमानी कर रहे हैं और मनचाहा पैसा अभिभावक से वसूल रहे हैं। इसी के विरोध में आंदोलन की घोषणा की गई है। उन्होंने बताया कि 26 जुलाई को हस्ताक्षर अभियान, 27 जुलाई को मौन धरना, 28 जुलाई को उपवास कार्यक्रम और 29 जुलाई को हेमंत सरकार को सद्बुद्धि दे भगवान कार्यक्रम के तहत हवन का आयोजन किया गया है। झारखंड में 28 नए केस मिले हैं, जो रांची से एक, पूर्वी सिंहभूम से एक, हजारीबाग से चार, बोकारो से दो, धनबाद से तीन, रामगढ़ से एक, कोडरमा से चार, गुमला से दो, लातेहार से दो, सिमडेगा से तीन, जामताड़ा से तीन, साहेबगंज से एक, दुमका से एक मिले हैं। झारखंड में पचास मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ चौवन है। भारत में अड़तीस हज़ार एक सौ छियालीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख चार हज़ार आठ सौ बीस है।
झारखंड में एक्टिव केस रांची बावन, पूर्वी सिंहभूम इक्कीस, हजारीबाग ग्यारह, बोकारो बीस, धनबाद अट्ठाईस, रामगढ़ दस, पश्चिमी सिंहभूम एक, कोडरमा तेईस, पलामू छः, देवघर बारह, गुमला पाँच, गिरिडीह दो, सिमडेगा सोलह, सरायकेला खरसावां नौ, लोहरदगा तीन, गढ़वा जीरो, चतरा दो, गोड्डा छः, जामताड़ा छः, साहेबगंज चार, दुमका तीन, पाकुड़ से एक मरीज एक्टिव हैं। शहीद सप्ताह के संबंध में नक्सलियों की पोस्टरबाजी। नक्सलियों ने शहीद सप्ताह को लेकर पोस्टरबाजी शुरू कर दी है। पोस्टरबाजी में नक्सलियों ने 28 जुलाई से 3 अगस्त तक शहीद स्मृति सप्ताह मनाने का ऐलान किया है। रांची के तमाड़ थाना क्षेत्र के पूंडीदिरी पुल से लुगटू रोड और हरबागढ़ के आसपास के गांव तथा तुलसीडीह गांव के चौक चौराहे पर रविवार को पोस्टरबाजी की है। साहेबगंज में युवती के साथ सामूहिक दुष्कर्म, सात आरोपी गिरफ्तार। झारखंड के साहेबगंज जिला अंतर्गत बरहरवा थाना क्षेत्र के रिसौड गांव में शनिवार की रात 21 वर्षीय एक युवती के साथ आठ लोगों ने मिलकर सामूहिक दुष्कर्म किया। इस संबंध में पीड़िता ने बरहरवा थाना में लिखित शिकायत की है। शिकायत के आधार पर पुलिस ने रविवार की शाम तक सात नामजद आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। उनसे थाने में पूछताछ की जा रही है। झारखंड में गोवंशीय पशुओं से लदे ट्रक से वसूली करते पुलिसकर्मी। रांची जिले के रातू इलाके में मवेशी लदे ट्रक से पीसीआर वैन के पुलिसकर्मियों द्वारा पैसे की वसूली का एक वीडियो वायरल हुआ है। वायरल वीडियो में पीसीआर उनतीस के पुलिसकर्मियों को पैसा लेते देखा जा रहा है। बता दें, यह वीडियो रविवार की सुबह का बताया जा रहा है। वीडियो में पंडरा से रातू जाने वाले रोड पर पीसीआर उनतीस के पुलिसकर्मी हैं। ये पशु लोड कर ले जा रहे ट्रक को पहले तो चेकिंग के लिए रोकते हैं, फिर उसी दौरान पीसीआर के पुलिसकर्मी खुलेआम ट्रक ड्राइवर से पैसे लेते दिख रहे हैं। तीन अगस्त से होगी इग्नू की परीक्षा। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय इग्नू ने टर्म एंड परीक्षा आयोजन की घोषणा कर दी है। यह परीक्षा इग्नू के निर्धारित केंद्रों पर ली जाएगी। ऐसे में परीक्षा देने वाले छात्र छात्राओं के लिए कोरोना संक्रमण से सुरक्षा को देखते हुए दिशा निर्देश भी जारी किए हैं। इग्नू के निर्देशों के अनुसार सभी परीक्षा केंद्रों पर केंद्र व राज्य सरकार की ओर से जारी कोरोना गाइडलाइन का पालन करना अनिवार्य होगा। जेल जाने से पहले फर्जी आईएएस बोली, जल्द बनूंगी अफसर। अशोकनगर इलाके से पकड़ी गई फर्जी महिला आईएएस अधिकारी मोनिका को पुलिस ने जेल भेज दिया है। हालांकि मोनिका के बारे में हुई अब तक की छानबीन में किसी भी तरह की ठगी या कोशिश का मामला नहीं मिला है। केवल वह अपना स्टेटस मैनेजमेंट करने के लिए आईएएस बनकर घूम रही थी। जेल जाने से पहले पुलिस के सामने मोनिका ने कहा कि जेल जा रही हूँ, बहुत बुरा लग रहा है, लेकिन जेल से छूटकर हर हाल में आईएएस अफसर बनकर दिखाऊंगी।
Jharkhand police एसोसिएशन की जिला शाखा ने स्थानीय परिसदन में शनिवार को मंत्री आलमगीर आलम से मिलकर पूर्ववर्ती सरकार द्वारा रद्द कर दी गई क्षतिपूर्ति अवकाश की बहाली की मांग की है। मौके पर एसोसिएशन ने मंत्री को ज्ञापन भी सौंपा। जिला पुलिस एसोसिएशन एवं पुलिस मेस एसोसिएशन पाकुड़ ने संयुक्त रूप से मंत्री के समक्ष अपनी मांग को रखा। पुलिस एसोसिएशन के अध्यक्ष विपिन कुमार यादव ने कहा कि पूर्व की सरकार द्वारा क्षतिपूर्ति अवकाश समाप्त कर देने के बाद हमें महज 18 दिनों का ही आकस्मिक अवकाश मिल पाता है, जिसके चलते हमें काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। जामताड़ा में किसानों को केसीसी का लाभ। जामताड़ा जिले में पंद्रह दिनों में किसानों को केसीसी ऋण देने के किसानों के लक्ष्य बावन हज़ार पचासी के विरुद्ध उन्नीस हज़ार सात सौ सोलह ही आवेदन संग्रह हो पाया है। ऐसे में ससमय लक्ष्य पाना मुश्किल है। बता दें, जामताड़ा जिले में एक लाख छः हज़ार प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना के लाभुकों को केसीसी ऋण उपलब्ध कराने का लक्ष्य पिछले वर्ष रखा गया था। पिछले वर्ष चौवन हज़ार किसानों को केसीसी योजना का लाभ मिला। इस वर्ष बावन हज़ार पचासी किसानों को केसीसी ऋण देने का लक्ष्य लेकर प्रशासन काम कर रहा है। झारखंड के रांची, धनबाद, पलामू में कई पदों पर वैकेंसी निकली है। जो लोग यहां नौकरी करना चाहते हैं वो झारखंड फूड सप्लाई डेवलपमेंट के आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर नोटिस को पढ़े और आवेदन करें। बता दें कि झारखंड फूड सप्लाई डेवलपमेंट ने रांची, धनबाद, पलामू, दुमका सहित कई जिलों के लिए 48 पदों पर वैकेंसी निकाली है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार ऑनलाइन के द्वारा आवेदन की प्रक्रिया को 2 अगस्त 2021 तक पूरा कर ले।